Welcome back friends. So, आज की वीडियो में हम देखेंगे टेरा फॉर्म लोकल्स वरियाबल टेरा फॉर्म में जब कोई भी वेल्यू बल्टिपल टाइंस यूज में हो, मिंस मुल्टिपल रिसोर्स के अंदर यूज हो रहा हो तो उसको हम लोकल्स के अंदर एक वरियाबल में इनिशाइज कर देते हैं, डिफाइन कर देते हैं आर उसको जिगा जहां भी रिकार होता है, वहाँ पे उसको यूज चेंज कर लेते हैं प्रिविएस वीडियो में हमने ये प्रोग्राम किया था इसी के साथ हम लोकल्स को यूज करके देखते हैं आप इस प्रोग्राम में देखेंगे तो यहां पर जैसे टैग नहीं हम देख सकते हैं devvpc, dev subnet और इंस्टाइन से लांज के यहां पर भी dev है यह हमारा dev जो है multiple times repeat हो रहा है सारे resources में इसको हम क्या करेंगे? लोकल्स मों define कर देंगे लोकल्स वैल्यू लोकल्स वैरियल में कैसे define करते हैं? लोकल्स और इसके अंदर हम variable दे जेते हैं let's suppose हमने दिया env equals to dev क्योंकि dev word हमारा multiple times tag में use हो रहा है अब जब भी हमें dev को use करना होगा तो वहां पर हम env use कर लेंगे retrieve कैसे करेंगे इस variable की value को? dollar sign curly braces open close इसके अंदर हम लिखेंगे local dot variable हमने दिया env right? तो अब इसकी values name equals to tag हमारा क्या आएगा? dev hyphen bpc similarly हम अगर यहां देखें यहां पर भी इस चीज को change कर सकते हैं dollar local dot env dollar local dot env right? अब एक पर आपको इसके values दिखाते हैं retrieve करके execute करते हैं terraform plan ठीक है? अब आप यहां देख सकते हैं print में tag में आया dev vpc यहां tag में आया dev support यहां tag में आया dev dev instance अब जब भी हमें इसके value को change करना होगा तो मुझे सिवल एक प्लेस पे चेंज करना होगा यहां पे prod के लिए हम क्या कर देंगे? prod और उसके बार यहां पे terraform plan चला के रेखेंगे prod vpc prod subnet prod web instance I hope आपको यह clear हो गया होगा next हम देखते हैं functions terraform में बहुत सारे functions भी होते हैं let's suppose अगर मैं यहां पे बात करूं upper function की so env में मैंने prod दिया small में अगर इसी को मुझे capital में देना हो तो env underscore name एक new variable लिया equals to upper function upper function के अंदर अगर मैं write करूं prod so env name को जहां पे भी मैं use करूंग prod जो है capital में retrieve होगा इसी तरह अगर मैं देखो reverse function होता है my number एक variable लिया equals to reverse हमने का 15, 12, 10 right अब इनको print करके देखते हैं क्या आता है output function कर लेते है upper env name यहां पे मैंने दे दिया local.env name यह variable का नाम env name है जिसमें हमने upper function यूज किया है right इसी तरह एक दूसरा output function ले लेते हैं number के लिए output my number reverse dollar कर लिवरेश इस local.my number ठीक है execute करते हैं इसको error form plan reverse expects only one argument okay okay so reverse function I think यह जिए issue आ रहा है क्योंकि यह list को support करता है so local.my number 15 comma 12 comma 10 terrify plan okay okay so अब देखते हैं यहां पर हम देख सकते हैं यहां पर print आया हमारा my number reverse equal to 10 12 15 हमने कह दिया था 15 12 10 इनको इसने reverse order में print कर लिया similarly अगर मैं देखो prod के लिए जो हमने print किया था capital में prod वो print कहा गया यह और prod prod जो हमने print कर आया था वो हम देख सकते हैं आप पर env name equal to capital में prod so I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो helpful लगी तो चैनल को subscribe करिएगा और अपने friends के साथ facebook page पर जरूर share कीजिएगा thanks for watching bye bye